Hundred is working in TCS automotive का आज हमारा Day 19 आज हमारे पास आई है वरना Teflon कोटिंग के लिए। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Teflon कोटिंग और ceramic coating में क्या फर्क होता है, जो हमारे कस्टमर्स के भी रेगुलर क्वेश्चंस रहते हैं हमारे से। कुछ टाइम पहले तक मार्केट में पेंट प्रोटेक्शन के नाम पर आपकी गाड़ी पर वैक्स कोट लगाए जाते थे, जिसे मार्केट में Teflon कोटिंग के नाम से बेचा जाता था। वैक्स एक अच्छा प्रोडक्ट है जो गाड़ी में ग्लॉस भी लाता है और गाड़ी को यूवी रेज से प्रोटेक्शन भी देता है, लेकिन वैक्स का एक ही डिसएडवांटेज है कि ये गाड़ी को वॉश करते ही निकल जाता है। फिर जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इंप्रूव हुई, मार्केट में इंट्रोड्यूस हुई ceramic coating as a best paint protection product. Ceramic coating होती है सिलिका, जो कि होता है ग्लास। इसे लिक्विड फॉर्म में रखने के लिए इसमें ऐड किए जाते हैं कुछ सॉल्वेंट्स। फिर जब गाड़ी पर कोटिंग अप्लाई होती है तो सॉल्वेंट तो इवेपोरेट हो जाता है और गाड़ी पर जो लेयर बचती है वो होती है ग्लास की लेयर, जिसे हम ceramic coating कहते हैं। ceramic coating से आपकी कार की मेंटेनेंस ईजी हो जाती है। अगर आप चाहते हैं गाड़ी को अच्छा दिखाना तो कुछ छोटे छोटे स्टेप्स को फॉलो करके आप अपनी गाड़ी को लॉन्ग टर्म के लिए मेंटेन कर सकते हैं, जैसे गाड़ी को हार्ड वाटर से क्लीन ना करना, गाड़ी को साफ कपड़े से ही क्लीन करना।